What are the delivery criteria in the type A P S C? तो यहाँ टाइप ए पी एस सी के बारे में देखिए, सबसे पहले पी एस सी के बारे में। पी एस सी के बारे में देखिए, एक होता है प्राइमरी हेल्थ केयर, एक होता है प्राइमरी हेल्थ केयर, एक क्या होता है community health health care, community health care. Primary health care जो है सिर्फ प्राइमरी लेवल का होता है, ये प्राइमरी लेवल का, और कम्युनिटी हेल्थ केयर है ये सेकेंडरी लेवल का होता है, सेकेंडरी लेवल का। तो यहाँ पर देखिए प्राइमरी, प्राइमरी हेल्थ केयर भी टाइप ए और टाइप बी टाइप का होता है, और सेकेंडरी हेल्थ केयर भी टाइप ए और टाइप बी कैटेगरी का होता है। नहीं तो देखिए टाइप प्राइमरी कैटेगरी में देखिए सबसे पहले बेड के टोटल बेड कितना होता है प्राइमरी हेल्थ केयर में और टाइप ए कैटेगरी में और टाइप बी कैटेगरी में। टाइप ए कैटेगरी में टोटल बेड कितना होता है फोर टू सिक्स, और टाइप बी कैटेगरी में प्राइमरी हेल्थ केयर में टोटल बेड कितना होता है सिक्स और टेन। वहीं पे देखिए कम्युनिटी हेल्थ केयर में देखिए टोटल बेड, टोटल बेड कितना होता है टाइप ए कैटेगरी में थर्टी टू फिफ्टी, और टाइप बी में कितना होता है फिफ्टी टू हंड्रेड। ये तो हो गया बेड, टोटल बेड कैटेगरी। अब देखिए delivery criteria, delivery criteria, delivery criteria में प्राइमरी हेल्थ केयर में टोटल वन मंथ में कितने डिलीवरी होता है, तो देखिए less than twenty delivery, delivery per month type A category में होता है, और more than twenty delivery per month type B category में होता है। वहीं पे देखिए कम्युनिटी हेल्थ केयर में, कम्युनिटी हेल्थ केयर सेंटर में देखिए टाइप ए में जो है less than hundred, less than hundred delivery per month होता है, और टाइप बी में क्या आता है more than hundred delivery within one month और पर मंथ। तो टाइप ए और टाइप बी कैटेगरी तो डिस्कस कर लिए। तो अब देखिए यहाँ पे बोला है type A category, type A category में कितने डिलीवरी होता है, तो less than twenty delivery per month, answer A. Which of the following is the direct cause of the maternal death? Direct cause of the maternal death बोल रहा है, ये क्या है मैटरनल डेथ। तो देखिए एक होता है डायरेक्ट कॉज, नहीं एक होता है इनडायरेक्ट कॉज, नहीं। तो देखिए इनडायरेक्ट कॉज में और डायरेक्ट कॉज में क्या फ़र्क है। देखिए डायरेक्ट कॉज मीन्स क्या होता है, blood loss, blood loss, blood loss होता है। तो ब्लड लॉस होता है तो डायरेक्ट कॉज क्या हो जाएगा, किसके कारण मैटरनल डेथ ज़्यादा होता है, तो पोस्टपार्टम हेमोरेज, पोस्टपार्टम हेमोरेज उसके कारण ज़्यादा होता है। इनडायरेक्ट कॉज में क्या होता है कि ब्लड का कमी हो जाता है, नहीं ब्लड लॉस नहीं होता है लेकिन ब्लड का कमी हो जाता है, तो वो इनडायरेक्ट कॉज सबसे मोस्ट कॉमन कॉज कौन सा हो गया, एनीमिया। तो देखिए most common, most common cause of indirect cause हो गया एनीमिया, और मोस्ट कॉमन डायरेक्ट कॉज हो गया, अ, पीपीएच। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हुआ, C. Six into six into six strategy under the anaemia भुक्त मुक्त भारत इंक्लूडेड ऑल एक्सेप्ट। तो यहाँ पे देखिए सिक्स इंटू सिक्स स्ट्रैटेजी जो जो है एनीमिया मुक्त भारत का, ये क्या है, तो देखिए जो ये six into six rule follow जो कर रहा है सिक्स इंटू सिक्स, तो ये सिक्स होता है कौन सा, बेनिफिशियरी, बेनिफिशियरी। और देखिए बेनिफिशियरी मीन्स क्या होता है, जो ये संस्था से बेनिफिट ले रहा है उसको बोलता है बेनिफिशियरी। और देखिए सिक्स क्या हो गया, सिक्स हो गया इंटरवेंशन, सिक्स हो गया इंटरवेंशन, और नेक्स्ट सिक्स क्या हो गया, इंस्टीट्यूशनल, इंस्टीट्यूशनल। तो यहाँ पे देखिए इसे याद कैसे रखेंगे, तो देखिए यहाँ पे क्या भारत बोला है, तो भारत और इंडिया सेम ही होता है, नहीं भारत और इंडिया सेम ही होता है, नहीं। तो देखिए यहाँ पे बी से क्या हो गया बेनिफिशियरी, आई से क्या हो गया इंस्टीट्यूशनल और इंटरवेंशन। तो आप देखिए बेनिफिशियरी कौन कौन होता है, बेनिफिशियरी जो बेनिफिट लेता है एनीमिया भुक्त अति मुक्त भारत से, तो वो बेनिफिशियरी कौन कौन होता है, तो देखिए सिक्स बेनिफिशियरी कौन कौन होता है, एक होता है कौन, six to fifty nine month तक का जो बेबी होता है वो लेता है बेनिफिट। सेकेंड बेनिफिशियरी कौन होता है, फाइव टू नाइन ईयर्स तक का बेबी। थर्ड बेनिफिशियरी कौन होता है, टेन टू नाइनटीन ईयर्स का बॉयज। और फोर्थ बेनिफिशियरी कौन होता है, टेन टू नाइनटीन ईयर्स का गर्ल्स। ये हो गया फोर्थ बेनिफिशियरी हो गया। अब फाइव फिफ्थ, फिफ्थ बेनिफिशियरी कौन होता है, pregnant, pregnant and lactation, lactation women. और देखिए सिक्स बेनिफिशियरी कौन होता है, जो सिक्स बेनिफिशियरी होता है वो रिप्रोडक्टिव एज वाला होता है, तो ये रिप्रोडक्शन एज ग्रुप इंक्लूडेड कितना किया है, फिफ्टीन टू फोर्टीन फाइव, ये बेनिफिशियरी हो गया। और देखिए सिक्स इंटरवेंशन कौन कौन सा है, सिक्स इंटरवेंशन कौन कौन सा हो गया, एक देता है प्रोफिलैक्टिक डोज, प्रोफिलैक्टिक डोज मतलब prophylactic iron and folic acid. Second देता है डीवॉर्मिंग के लिए अल्बेंडाजोल, डीवॉर्मिंग के लिए अल्बेंडाजोल देता है, अल्बेंडाजोल। और किसको देता है, प्रेग्नेंट वुमेन को, चाइल्ड को और एडोलसेंट।
थर्ड इंटरवेंशन क्या है उसका, behaviour change camping, behaviour change camping. और देखिए फोर्थ इंटरवेंशन क्या है उसका, एनीमिया का टेस्ट करना और ट्रीटमेंट करना। तो टेस्टिंग, टेस्टिंग एनीमिया, जो maternal indirect cause of death था, मैटरनल डेथ का, इस, इसीलिए उसको किया जाता है, in, in testing anaemia and treatment anaemia. और देखिए फिफ्थ इंटरवेंशन उसका क्या है, फिफ्थ क्या है उसका, measurement of the haemoglobin, measurement of haemoglobin. और देखिए सिक्स इंटरवेंशन उसका क्या है, focus on the other cause of anaemia, focus on the other cause of anaemia, ये इसका सिक्स, अ, इंटरवेंशन है और उसमें सिक्स इंस्टीट्यूट इन्वॉल्व है। तो यहाँ पे एक्सेप्ट बोला है तो आंसर कौन सा होगा, coordination and minister C. Which of the following is not included in under anaemia Mukt Bharat programme. तो ये देखिए एनीमिया मुक्त भारत प्रोग्राम में हम देख लिए six into six into six rule follow करता है। तो इस प्रोफिलैक्टिक के लिए क्या था, फोलिक एसिड और आयरन था। और क्या बोलता है anti helminthic, anti helminthic drug कौन सा हुआ, अल्बेंडाजोल, जो डीवॉर्मिंग के लिए दिया जाता है। तो सी भी हुआ, एंटीबायोटिक इंक्लूडेड नहीं था, एंटीबायोटिक इंक्लूडेड नहीं था, तो आंसर कौन सा हो गया, antibiotic. Labelled arrow in the given image rule of the half of the hypertension indicate. देखिए ये क्या है, रूल ऑफ हाफ का डायग्राम है, रूल ऑफ हाफ का। और रूल ऑफ हाफ किसमें अप्लाई होता है, हाइपरटेंशन में। तो सबसे पहले देखिए कितने बॉक्स है, one two three four five, fifth box है। तो फिफ्थ बॉक्स के इंडिकेशन में क्या, कौन चीज़ के लिए इंडिकेशन किया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए, सपोज हम मान लीजिए एक होल कम्युनिटी है, होल, होल कम्युनिटी है नहीं, और इस कम्युनिटी में कितने टू थाउजेंड पीपल्स रहता है, कितना रहता है, टू थाउजेंड पीपल्स रहता है। तो अब रूल ऑफ हाफ में कम करते जाइए, तो देखिए उसमें क्या है, दो हज़ार में से हम उसको रूल इसका आधा कितना होगा, one by half, one thousand, one thousand people को हाइपरटेंशन है, हाइपरटेंशन हम एड्रेस किए हैं, एड्रेसिंग किए, एड्रेस किए हैं, हाइपरटेंशन है उसको, समझ गए। उसके बाद देखिए ये हो गया। उसके बाद फिर से देखिए एक हज़ार के हाफ कितना होता है, फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड पीपुल्स को हमने डायग्नोसिस किया कि उसको हाइपरटेंशन है ही, डायग्नोसिस किया, डायग्नोसिस किया हाइपरटेंशन है नहीं। उसके बाद फाइव हंड्रेड के बाद क्या आया, two fifty, two fifty peoples आया, two people, two fifty peoples को हमने ट्रीटमेंट किए, उसको ट्रीटमेंट, नहीं, देखिए 250 में से 125, 125, इसका हाफ कितना हुआ? 125, 125 पीपुल ही एडिक्यूट ट्रीटमेंट पाया, एडिक्यूट, एडिक्यूट ट्रीटमेंट पाया, एडिक्यूट ट्रीटमेंट पाया। तो देखिए ये, ये 1 मान लीजिए उसको, ये 2 हो गया, ये 3 हो गया, 4 हो गया, 5 हो गया। तो 5 में क्या है? एडिक्यूट ट्रीटमेंट, 4 में क्या है? ट्रीटेड, और हाइपरटेंसिव पेशेंट को हम ट्रीटेड किए। थर्ड में क्या हुआ? Diagnosis of hypertension. To second में क्या हुआ? एड्रेसेड हाइपरटेंशन, एंड फर्स्ट में क्या हुआ? होल कम्युनिटी, जितना कम्युनिटी था तो। यहाँ पे क्या बोला है, ये एरो कितने नंबर में? 5 नंबर में है। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हुआ? Adequate treatment. Total age of live birth by, by hundred, sorry, total number of live birth by 1000 women in reproductive age group. तो यहाँ पे देखिए एज बोला है, तो सबसे पहले डिस-, हम डिसाइड कर लेंगे एज। तो स्पेसिफिक एज में कितने लाइव बर्थ दिया है उसको बोलता है। तो यहाँ पे स्पेसिफिक एज देखिए इंक्लूडेड नहीं है, कितने एज में, इतने एज में इतने, अ, लाइव बर्थ दिया है उसको बोलते हैं एज स्पेसिफिक फर्टिलिटी। अब देखिए नेट में, नेट देते ही गर्ल का याद आ जाएगा, गर्ल्स, गर्ल्स समझिए। तो देखिए live birth, live birth, live birth in specific, specific age group बोलेगा तो नेट रिप्रोडक्टिव, अ, रेट बोलेंगे उसको, समझिए। एज में तो यहाँ पे एज स्पेसिफिक दिया होगा, नेट रिप्रोडक्टिव में एज सिर्फ गर्ल्स इंक्लूडेड होगा। अब रहा general fertility, fertility rate. General fertility rate का, अ, फार्मूला क्या होता है? Number of live birth during the year, number of live birth during the year by mid year population, the mid year female population is 15 by 49 multiplied by 1000। तो यहाँ पे आंसर कौन सा होगा? यहाँ पे देखिए total number of the live birth by, uh, hundred, sorry thousand women in reproductive age group दिया है। तो देखिए वोमेन, वोमेन रिप्रोडक्टिव दिया है फोर्टीन, अ, फिफ्टीन टू फोर्टी नाइन। तो आंसर कौन सा होगा? C. Which of the following statement is correct about the triage. तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले यहाँ पे देखिए रेड, रेड है, रेड मीन्स क्या होता है? लाल। और लाल क्या चीज़ का, अ, निशान होता है? खतरा का, खतरा का, खतरा का निशान होता है। तो इसको मतलब, मतलब क्या हुआ? Life threatening condition, life threatening condition.
और उसको क्या चाहिए, इमीडिएट ट्रीटमेंट चाहिए। लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन वाला पेशेंट को इमीडिएट ट्रीटमेंट चाहिए। उसके बाद सेकेंड में जाते हैं, सेकेंड बाद ग्रीन आया। ग्रीन मीन्स क्या होता है, हरा। और हरा क्या होता है, अच्छा का निशान होता है। क्या चीज़ का होता है, अच्छा का निशान होता है। मीन्स क्या हुआ, एम्बुलेटरी, एम्बुलेटरी। उसके बाद देखिए ब्लैक, ब्लैक मीन्स क्या होता है, काला। काला मीन्स क्या हुआ, काला दिन। काला दिन मीन्स कब मनाते हैं हम, जब कोई डेथ हो जाता है तो, डेथ हो जाता है तो नहीं। उसके बाद आया कौन सा, येलो, जो बाकी येलो रह गया वो। तो देखिए येलो में क्या होता है, येलो में क्या होता है, पेशेंट स्टेबल रहता है, स्टेबल रहता है नहीं, लेकिन उसको ट्रीटमेंट की ज़रूरत पड़ता है, नीडेड ट्रीटमेंट, नीडेड ट्रीटमेंट और रिक्वायर्ड ऑब्जर्वेशन, और ऑब्जर्वेशन में भी रखना पड़ सकता है उसको। तो यहाँ पे आंसर कौन सा हुआ, बी। कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट हुआ, बी, येलो वाला। What will be the dose of the vitamin A for one to six years old in endemic area? तो सबसे पहले देखिए हम विटामिन ए का डोज याद रखते हैं। विटामिन ए का dose, vitamin A, vitamin A का डोज कितने देता है, पचास हज़ार, मतलब फिफ्टीन थाउजेंड। उसके बाद क्या हुआ, वन लाख, वन लाख। उसके बाद कौन सा हुआ, टू लाख, टू लाख। ये तीन ठो डोज देते हैं। अब ये तीन ठो डोज को हम याद कैसे करेंगे, तो देखिए फर्स्ट के याद करेंगे और लास्ट के याद करेंगे। देखिए ये देता है लेस देन सिक्स मंथ, समझ गए। और टू लाख से है, इसको इसे टू से मल्टीप्लाई कीजिए, कितने हो गया, more than twelve month. More than twelve month रहेगा तो two, two lakh international unit देंगे, और लेस देन सिक्स मंथ रहेगा तो one, fifteen thousand international unit देंगे। बाकी कितना रह गया, सिक्स टू ट्वेल्व मंथ और इलेवन मंथ, बोलिए eleven month. Six to eleven month रहेगा तो हम कितने देंगे, वन लाख इंटरनेशनल यूनिट। तो यहाँ पे ये हो गया। अब देखिए विटामिन ए जो देता है तो एवरी सिक्स मंथ में देता है, एवरी सिक्स मंथ में, एवरी सिक्स मंथ में। तो यहाँ पे देखिए लेस देन सिक्स मंथ है तो इसमें कितने बार देंगे, एक ही बार देंगे, वंस हो गया। अब देखिए सिक्स से ट्वेल्व मंथ हुआ, नहीं सिक्स से ट्वेल्व मंथ हुआ तो सिक्स से ट्वेल्व मंथ में तो कितना क्या गैप है, सिक्स मंथ का ही गैप है, नहीं तो इसमें कितना, कितना डोज देंगे, वन सी डोज देंगे, नहीं। अब देखिए यहाँ पे मोर देन ट्वेल्व ईयर्स हुआ, सॉरी मोर देन ट्वेल्व मंथ हुआ, मोर देन ट्वेल्व मंथ हुआ तो यह ये कितने मंथ तक देंगे हम उसको, फाइव ईयर तक देंगे, फाइव ईयर तक देंगे। और यहाँ पे मैं बोल ही दिया एवरी सिक्स मंथ तक देंगे, every six month, every six month कब से स्टार्ट करेंगे, मोर देन ट्वेल्व मंथ से, मोर देन ट्वेल्व मंथ से एवरी सिक्स मंथ में टू लाख इंटरनेशनल यूनिट हम देंगे उसको। तो आंसर कौन सा हो गया यहाँ पे, ए।
Which of the following is not included in the urban area care, urban health care. तो यहाँ पर देखिए एक होता है अर्बन हेल्थ केयर, एक होता है अर्बन हेल्थ केयर, एक होता है रूरल, कौन सा? रूरल, रूरल हेल्थ केयर। तो देखिए रूरल मीन्स क्या होता है? हिली रीजन सब होता है, हिली रीजन सब हो गया, नहीं बैकवर्ड एरिया हो गया, बैकवर्ड एरिया हो गया, व ट्राइबल, ट्राइबल एरिया सब हो गया, ट्राइबल एरिया सब हो गया। और अर्बन मीन्स क्या हुआ? एडवांस एरिया, थोड़ा अर्बन से एडवांस, एडवांस। तो अर्बन सुनते ही अप टू 5000 पॉपुलेशन तक हम लिमिट कर सकते हैं, up to 5000, up to 5000 population तक के लिए रूरल हेल्थ केयर, अ, पॉसिबल है। देखिए मोर देन 5000 रहेगा, मोर देन 5000 पॉपुलेशन के लिए कौन सा, अ, हेल्थ केयर नीडेड रहेगा? Urban, urban health care, urban health care रहेगा। तो अर्बन हेल्थ केयर हुआ। और देखिए इसमें 75% दोनों में 75% मेल इन्वॉल्व रहेगा, सेवन, दोनों में 75% मेल वर्किंग इन्वॉल्व रहेगा, है ना। अ, और क्या इन्वॉल्व रहेगा इसमें? एग्रीकल्चर। अर्बन में देखिए नॉन एग्रीकल्चर, अर्बन में non agriculture fifty, seventy five percent male involving non agriculture sector, है ना। और रूरल एरिया में देखिए 75% male involving agriculture sector, agriculture sector. तो यहाँ पे रूरल में देखिए सब पिछड़ा पिछड़ा वाला है, अर्बन में थोड़ा एडवांस एडवांस वाला है। तो देखिए एडवांस वाला में एडवांस वाला में क्या क्या इंक्लूडेड रहेगा? एक हो गया community health centre, community health centre नहीं, एक हो गया मेडिकल कॉलेज सब, मेडिकल कॉलेज, मेडिकल कॉलेज, थर्ड हो गया पीएचसी। अब देखिए रूरल एरिया में कौन सा इन्वॉल्व रहेगा? सब सेंटर सब, सब सेंटर सब, और कोई कोई जगह सब सेंटर सब, कुछ सब सेंटर को मॉडिफाई करके ही कहीं कहीं पे क्या बनाया जाता है? पीएचसी, पीएचसी। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे क्या बोला है, अर्बन एरिया में कौन सा इंक्लूडेड है। तो यहाँ पे देखिए एडवांस सब कौन कौन सा, कौन सा इन्वॉल्व नहीं है वो पूछ रहा है। तो यहाँ पे एडवांस में क्या क्या हो गया? Community health care, district hospital सब, पीएचसी। एडवांस वाला एरिया सब देखिए। सब सेंटर में क्या होता है? सब सेंटर में छोटा सेंटर, और छोटा सेंटर से मॉडिफाई करके ही पीएचसी बनाया जाता है। तो सबसे छोटा वो कहाँ पे इन्वॉल्व, सब सेंटर सब कहाँ पे रहता है ज़्यादातर? हिली रीजन में, बैकवर्ड रीजन में या ट्राइबल एरिया सब में रहता है। तो आंसर कौन सा हुआ? डी।